सबको मेरी राम राम दोस्तों। आज हम एक ऐसे पक्षी की बात करेंगे जो सबको बहुत पसंद होता है, वो है तोता। तोता ज़्यादातर हरे रंग का होता है, उसकी गर्दन चारों तरफ़ घूम सकती है, देखने में बहुत ही सुंदर होता है, उसकी चोंच लाल कलर की होती है, पंजे मज़बूत होते हैं, जिससे वो अपने फलों को पकड़कर खाता है या अपने भोजन को जो भी होता है उसको पकड़कर खाता है। देखने में बहुत ही आकर्षक लगता है। लेकिन एक बात और है, तोते केवल हरे रंग के ही नहीं होते, वो लाल, पीले, सफ़ेद और कोई कोई तोता तो काला भी होता है। इसके बारे में भी मैं अभी आपको बताऊँगी। तोता चुनकर मीठे फल खाता है, सुगंधित फल खाता है और कच्चे और पक्के दोनों तरह के फल खाता है, जैसे अमरूद, हरी मिर्चा, बेर, करी पत्ते के बीज, इस तरह के फल तोते को बहुत पसंद होते हैं। तोता ककड़ी, खीरा, भीगी हुई चने की दाल बहुत पसंद करता है। अब आप बोलेंगे तोते की उम्र क्या होती है दोस्तों? तो तोते की उम्र सुनकर तो आप चौंक ही जाएँगे, क्योंकि तोते की उम्र 20 साल से लेकर 80 साल तक होती है। बहुत लंबी उम्र होती है, जबकि देखने में ये जीव बहुत छोटा होता है। ठीक है, इसके बाद एक और बात बताती हूँ। तोते को कामदेव भगवान का वाहन माना जाता है। इसका संबंध धन के देवता कुबेर से भी होता है और यह हरे रंग का होता है, इसीलिए यह बुध ग्रह का कारक भी माना जाता है। तोता प्रेम, वफादारी, सौभाग्य और प्यार का प्रतीक होता है। बच्चों के घर में तोते पालना इसलिए पसंद किया जाता है कि जिस घर में तोते होते हैं उस घर में खुशहाली होती है। बच्चों का पढ़ाई में बहुत मन लगता है। पर मैं बताऊं ना दोस्तों, मुझे तोता पालना या किसी भी पक्षी को पिंजड़े में बंद करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैं अपनी राय दे रही हूँ, बाकी पाले तो जाते ही हैं, पक्षी बहुत लोग पालते हैं। हर तोता बोलने वाला नहीं होता है। आप सोचें कि आपने जो भी तोता पाला है वो बोलेगा, ऐसा नहीं है। हर तोता बोलने वाला नहीं होता है, लेकिन जो तोता बोलने वाला होता है वो सिखाने से बातों को तुरंत ही सीख लेता है। अब आप बोलेंगे कि नर और मादा तोते को हम कैसे पहचान सकते हैं दोस्तों? तो नर मादा का सिर, सॉरी, नर तोते का सिर ऊपर से गोलाई से थोड़ा सा चपटा होता है, मादा तोते का सिर थोड़ा सा गोलाई लिए हुए होता है।
सबसे लोकप्रिय तोता जिसको हम पालते हैं, उसको बुग्गी या मैं पढ़ के बताती हूँ, उसको बुडगेरिगार भी कहते हैं। ये मोस्टली हरे रंग का होता है, पर सफ़ेद, पीले और नीले रंग के भी तोते बहुत आकर्षक होते हैं। तोतों का साइज़ और कलर अलग अलग जगहों पर अलग अलग होता है। जो हरे, पीले और नीले रंग के तोते होते हैं, वो साइज़ में बहुत छोटे होते हैं, स्पैरो जैसे। और हरे तोते भी साइज़ में भिन्न भिन्न होते हैं। ठीक है? दुनिया का सबसे महँगा तोता का हरा ना होकर काले रंग का होता है। आपने कभी सुना है काले रंग का तोता? वो सबसे ज़्यादा महँगा होता है और बहुत ज़्यादा काले रंग का होता है और ये कॉकटू फैमिली से बिलोंग करता है, इसीलिए इसे ब्लैक पाम भी कहते हैं। वर्ल्ड में अलग अलग प्रजाति के बहुत प्रजातियों के तोते पाए जाते हैं, पर मैं आपको तोते के बारे में बस बहुत ही सूक्ष्म नॉलेज दे रही हूँ। आप कहेंगे कि पूरा नहीं है, लेकिन जो मेन तीन प्रजातियाँ हैं मैं उनके नाम दे रही हूँ। मैं दोस्तों वो पढ़ के बताऊंगी क्योंकि वो बहुत टिपिकल सी हैं, ठीक है। तो तीन तरह की जो मेन प्रजातियां हैं वो है, पहली है सिटाकोइडेआ, ठीक है, सिटाकोइडेआ। सेकंड है कोका टोइडेआ, तीसरी है स्ट्रगोपोइडेआ। ये तीन प्रजातियां मुख्य हैं। वैसे तो 300 से भी ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। <coughs> आज मैंने तोते के बारे में थोड़ी सी नॉलेज जितनी मुझे थी, मैंने सोचा आपको भी दूं, तो मैंने वो दी है। तो अगर आपको ये नॉलेज पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मुझे आपके हेल्प की बहुत ज़रूरत है दोस्तों, आप मेरी हेल्प कीजिए। हेल्प मतलब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.